जिस प्रकार से सूर्य कुमार यादव का T20 में परदशन रहा था इंग्लेंड के खिलाफ उमीद तो यही थी कि वंडे टीम में शुरेश एर की चोट के बाद इन्हें ही मौका मिलेगा लेकिन रिशापंत आये और अपने शांदार पारी की बदोला दूसरे तीसरे मुकावले में बहुत बहुत बहतरिन पारी खेली लेकिन ऐसे में इस खिलाडी के बारे में दोस्तो पूर्वे दिगज गेंदबाश खिलाडी जहिर खार ने एक बड़ी पर्तिकरिया दी है जिहां दोस्तों जहीर खान मुंबई इंडियन्स की तरफ से मेंटर की भूमी का निवाते हैं और सूरु कुमार यादब की टीम में ही नजर आते हैं क्योंकि मुंबई इंडियन्स से ही सूरु कुमार यादब खेलते हैं आई पिल में हमेशा परतिक्षा रहती है लेकिन मुंबई इंडियांस के साथ जुड़े रहने के बाद जब भी उन्हें मौका मिलता है वो हमेशा उस मौके को चूकते नहीं है बलकि उस मौके को बनाना जानते हैं और पूरी ताकत से सुर्य कुमार यादव अपनी निरंतरता को बरकरार रखे हैं जहिर खान ने कारे करम में कहा कि पिछले तीन आईपेल में सुर्य की लगातार वहतरेन परफॉर्मेंस उनके साथ खड़ी रही इसके अलावा घरेलो सरकिट में भी उन्हें मदद मिली वह ऐसा व्यक्ति है जिसने अपसर को पूरी तरीके से प्राप किया वो कहते हैं कि कई बार आप जब प्रदशन कर रहे होते हैं तब मौका भी नहीं मिलता सूर्य के साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था उन्होंने खुद को बहुत अच्छे से संभाले रखा क्योंकि दोस्तों आपको लगने लगता है जब आप टीम से नहीं जुड़े होते आपको लगता है कि टीम बालों को आपकी जुरत भी नहीं है तो आप अपने उपर काम करना बंद कर देते हैं लेकिन सूर्य कुमार यादव जानते थे आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो कभी न कभी तो टीम इंडिया में मेरी कोई ना कोई जगे बनेगी और जब जगे बनेगी तो मैं आपको सावित कर दूँँग कि मैं कितना बहत च्रीन हूं तो जहिर खान ने यह बहुत अच्छा ब्यान दिया है दोश्तों सूर्य कुमार यादव के लिए क्योंकि सूर्य कुमार यादव ने लगातार प्रभावित किया है जब भी मौका मिला है और दोस्तों हम देखते हैं कई बार खिलाड़ी फॉम में रहते हैं उन यही खासियत इस खिलाड़े की जिसकी वज़स इसकी फैन फॉलूइंग में लगातार बड़ोत्री हो रही है ऐसे महनती खिलाड़े को हर कोई फॉलू करना चाहता है नेक्स्ट नाइम स्पोर्ट्स की रिपोर्ट